राशिद जी नमस्कार। यह मेरे दोस्त है मित्र बहुत घनिष्ठ मक्खन लाल जी। मक्खन लाल जी एक नई डेयरी का काम शुरू करना चाहते हैं तो इसी से संबंधित जानकारी दिलाने के लिए मैं आपके पास इन्हें लेके आया हूँ।
और बताइए मक्खन लाल जी कैसे हैं आप? क्या मदद कर सकता हूँ मैं आपकी?
मैं तो बहुत अच्छा हूँ राशिद भाई। बताइए मुझे डेयरी का कारोबार शुरू करना है, इसके बारे में विस्तार से थोड़ा सा, और किस प्रकार हम MSME promotion council India से इसके लिए लोन ले सकते हैं और कितनी सब्सिडी हमें इसमें प्राप्त होगी।
डेयरी फ़ार्मिंग बिज़नेस प्लान के बहुत सारे घटक हैं, जो कुछ इस प्रकार हैं। शुरू करते हैं इसके परिचय से। व्यवसाय उद्देश्य, प्रमुख मुद्दों, बुनियादी व्यापार विवरण और फाइनेंशियल समरी का वर्णन करना। फाइनेंशियल समरी में रिव्यू और मूल्य, शुद्ध कृषि आय और कैश फ्लो, वर्किंग कैपिटल आदि से संबंधित बुनियादी डेटा जानकारी होनी चाहिए। मिशन स्टेटमेंट, व्यावसायिक मिशन जिसमें यह व्यवसाय अपने ग्राहकों के लिए सस्ती या सर्वोत्तम कीमतों पर सर्वोत्तम गुणवत्ता वाले दूध या डेयरी उत्पादनों का उत्पादन कर सकता है। फार्म स्थान, बिज़नेस प्लान में फार्म बनाने के लिए तय क्षेत्र, शहर और राज्य की संबंधित जानकारी शामिल होनी चाहिए। योजना में पट्टे या किराए पर ली गई जगह का विवरण भी होना चाहिए। मवेशी और खेत मशीनरी, उपकरण, डेयरी फ़ार्मिंग व्यवसाय में उपयोग किए जाने वाले कुल मवेशियों की संख्या और प्रस्तुत किए जाने वाले नामों और बिलों के साथ खरीदी गई मशीनरी की संख्या और प्रकार, प्रस्तावित बिज़नेस आइडिया और मार्केटिंग रणनीतियाँ। योजना में विभिन्न विज्ञापनों, व्यावसायिक प्रस्तावों, मार्केटिंग रणनीतियों, किए जाने वाले नए उपक्रमों, ब्रांड अभियानों आदि से संबंधित सभी जानकारी होनी चाहिए। कार्यान्वयन योजना सारांश। योजना सारांश को पूरा करने के लिए प्रत्याशित समय सीमा के साथ नई और बेहतर मैनेजमेंट को लागू करने के लिए व्यावसायिक योजनाओं को चित्रित करना चाहिए। अगले पाँच वर्षों का लक्ष्य भी ज़रूरी है। भारत में डेयरी फ़ार्मिंग व्यवसाय शुरू करने के लिए आवश्यक सभी लाइसेंसी और अनुमतियों के विवरण के साथ दर साल दर साल का विवरण।
अच्छा तो डेयरी फ़ार्मिंग शुरू कैसे करें?
चलिए डेयरी फ़ार्मिंग व्यवसाय शुरू करने से जुड़े कई कदमों के बारे में मैं आपको महत्वपूर्ण जानकारी बता देता हूँ। डेयरी फ़ार्मिंग व्यवसाय शुरू करने से पहले सात सबसे महत्वपूर्ण जानकारी है।
बिज़नेस प्लान लिखना या विकसित करना, विशेषज्ञों, पेशेवरों और मार्केट लीडर्स के साथ बातचीत। पूरी तरह से बिज़नेस रिसर्च करना, जानवरों के लिए स्वस्थ बुनियादी ढांचे की योजना बनाना, फीडिंग व वेस्ट मैनेजमेंट कार्यक्रम बनाना, संबंधित अधिकारियों से लाइसेंस प्राप्त करना, फंड प्राप्त करना या बिज़नेस लोन प्राप्त करना। डेयरी फ़ार्मिंग व्यवसाय शुरू करने के लिए यदि छोटे पैमाने पर कर रहे हैं, उद्यमियों की शुरुआती चरणों में कम गायों या भैंसों का चयन करना होगा। मांग के आधार पर बाद के चरणों में मवेशियों की संख्या बढ़ाई जा सकती है। व्यवसाय के स्वामी को अपनी फर्म को sole proprietorship, partnership, private limited, public limited, limited liability, गैर सरकारी संगठन आदि के रूप में रजिस्टर करके एक कंपनी रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट की आवश्यकता होती है।
डेयरी व्यवसाय शुरू करने के बाद उसको कैसे मैनेज करना होगा?
बहुत अच्छा सवाल है आपका। खाने का और खाद का भंडार, चारागाह के लिए सिंचाई प्रणाली, दूध देने की दुकान, मौसम से बचाव के लिए शेड, दूध के भंडारण स्टोरेज सुविधा, अन्य संबंधित मशीनरी और उपकरण। इसके अलावा व्यवसाय के मालिकों को संबंधित अधिकारियों से लाइसेंस, परमिट और अनुमति प्राप्त करने की आवश्यकता होती है। बीमारी, टीकाकरण आदि जैसे विशेष परिस्थितियों में एक राज्य से दूसरे राज्य में जानवरों को पार करने के लिए विशेष लाइसेंस की आवश्यकता होती है।
इसके लिए हमें MSME PROMOTION COUNCIL INDIA से कितना लोन मिल सकता है और इस पर कितने प्रतिशत तक सब्सिडी हम प्राप्त करेंगे, इसके बारे में भी जानकारी दीजिए sir.
National Bank for Agriculture and Rural Development N A B A R D ने dairy entrepreneurship development scheme D E D S के तहत एक सब्सिडी योजना शुरू की, जिसमें किसानों को स्वीकृत बैंकों से माध्यम से डेयरी फ़ार्मिंग लोन पर सब्सिडी प्राप्त करने में लाभान्वित किया जाएगा। किसानों को पचास हजार रुपये तक की कुल कृषि लागत पर तैंतीस दशमलव तीन तीन प्रतिशत सब्सिडी का लाभ मिल सकता है। अप्रूव क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों आरआरबी या वाणिज्यिक और सहकारी बैंकों में जाकर आवेदक निकटतम बैंक के प्रतिनिधियों से सभी आवश्यक जानकारी से संबंधित सब्सिडी और सात लाख रुपए तक का लोन प्राप्त कर सकते हैं। डेयरी फ़ार्मिंग बिज़नेस प्लान की आवश्यकताएँ व्यवसाय शुरू करने से पहले और बाद में उपयोग किए जाने वाले या स्थापित होने वाले डेयरी फ़ार्मिंग के घटक कुछ इस प्रकार है। शेड, मवेशियों को रखने के लिए खेत की भूमि में उचित ढका हुआ क्षेत्र होना चाहिए। भूमि, खेत मालिकों को पशुओं के लिए चारे की फ़सल उगाने के लिए खेती योग्य क्षेत्रों या भूमि को बनाए रखना चाहिए। भूमि क्षेत्र मूल रूप से मवेशियों की संख्या पर निर्भर करता है। आमतौर पर एक एकड़ भूमि लगभग सात से दस गायों को खिलाने के लिए पर्याप्त है।
पानी और चारा, ये दोनों चीज़ें अधिक मात्रा में होनी चाहिए क्योंकि पानी हरे चारे की वृद्धि में मदद करता है और चारे से मवेशियों के उचित पोषण में मदद मिलती है। नस्ल चुनना और टीकाकरण, अधिक दूध देने के लिए अच्छी नस्ल का चयन होना चाहिए। इसके अलावा बीमारियों को नियंत्रित करने और गाय के स्वास्थ्य की रक्षा करने के लिए उनके कार्यवाहक के पास एक टीकाकरण कार्यक्रम होना चाहिए। उच्च मांग का व्यवसाय होने के नाते पशुपालन में आवश्यक निवेश की तुलना में मार्केटिंग लागत बहुत कम है। हाल के शोध और निवेश बाजार विश्लेषण के अनुसार भारत के ग्रामीण या शहरी क्षेत्रों में छोटे पैमाने पर डेयरी फार्म शुरू करने के लिए निवेश सीमा लगभग 10 लाख रुपए से 20 लाख रुपए है। बड़े पैमाने पर डेयरी फार्मिंग व्यवसाय शुरू करने के लिए आवश्यक निवेश एक करोड़ रुपए या उससे भी अधिक हो सकता है। इसलिए इस व्यवसाय के लिए लोन लेने के लिए इच्छुक व्यक्ति MSME promotion council India पर जाकर कम ब्याज दरों पर बैंकों और एनबीएफसी द्वारा दिए गए, गए सभी सर्वोत्तम उपलब्ध बिजनेस लोन विकल्पों की जांच और तुलना कर सकते हैं और उनके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, यह थे डेयरी फार्मिंग बिजनेस प्लान शुरू करने के लिए कुछ आवश्यक तथ्य और जानकारी। आपको हमारी आज की वीडियो कैसी लगी, अपने सुझाव सवाल हमें कमेंट करके बताएं और जुड़े रहिए हमारे YouTube channel MSME promotion council India से। मिलते हैं आप सभी से हमारी अगली वीडियो में, तब तक आपके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।